हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब खुश होंगे, प्रसन्न होंगे। मैं Dr.Ankit Sharma अपने चैनल Dr.Ankit Homeopathic में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक नया टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे coryza के बारे में, यानी कि सर्दी और जुकाम के बारे में। शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हमेशा ही आपके लिए homoeopathic से संबंधित जानकारी लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आखिर ये coryza क्या है, ये क्यों होता है, इसके सिम्टम्स क्या हैं, ये जानते हैं। सर्दी जुकाम एक वायरल इन्फेक्शन है जो लगभग 200 वायरस के कारण होता है। 50% से ज़्यादा मामलों में राइनो वायरस जिम्मेदार होता है। यह बीमारी उन लोगों को ज़्यादा हो सकती है जो पहले से ही बीमार हैं। छूने से या छींकने से या खांसने से, हवा में फैली माइक्रोड्रॉप्स से भी हो सकता है। सर्दी जुकाम या coryza आपको तब होता है जब कोई वायरस आपके नाक में या आपके गले में पहुंच जाता है। इस कारण से आपके नाक में या आपके गले में स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है और बलगम बन जाता है। इसी के साथ इसमें बुखार, जुकाम, खांसी या छींक आने की समस्या भी आती है और आप खुद को बहुत ज़्यादा वीक, बहुत ज़्यादा थका हुआ महसूस करते हैं। कॉमन coryza या सामान्य सर्दी जुकाम कई अलग अलग वायरस के कारण हो सकते हैं। इसके सिम्टम्स की गंभीरता हर व्यक्ति पे अलग अलग तरह से होती है। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोगों में इसके सिम्टम्स बहुत ही हल्के हो सकते हैं और कुछ लोगों में इसके सिम्टम्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। कुछ लोगों में केवल नाक में बलगम जमा रहता है और कुछ लोगों में इसके सारे सिम्टम्स दिखाई देते हैं। सर्दी जुकाम के लक्षणों में नाक बंद होना, साइनस का दबाव, नाक बहना, नाक में भारीपन, किसी भी चीज़ की खुशबू ना आना, बार बार छींक आना, आँखों से पानी आना, गले में खराश, लिम्फ नोड्स, थकान, ठंड लगना, बुखार आना, सर्दी लगना, सीने में दर्द, सांस लेने में परेशानी जैसे सिम्टम्स आते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम जानेंगे coryza या सर्दी जुकाम में यूज़ की जाने वाली कुछ Best Homoeopathic मेडिसिन्स के बारे में। हमारी सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट। जब मौसम बदलते रहते हैं, दिन में गर्मी होती है और रात में ठंड होती है, इसी के साथ व्यक्ति को सर्दी लगती है और उसे छींकें आती हैं, तब इस केस में एकोनाइट 30 पोटेंसी 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पे सुबह दोपहर शाम देने से बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं। हमारी सेकंड मेडिसिन है एलियम सिप्पा। जिन व्यक्तियों को बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और उनकी नाक से पानी जैसा चिपचिपा पदार्थ निकलता रहता है। सर्दी जुकाम के साथ उसे खांसी भी आती है और सिर दर्द बना रहता है, उसे एलर्जी है, जुकाम है, तो इस केस में एलियम सेपा बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इस मेडिसिन की 30 पावर 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम देने से बहुत ही जल्द आराम मिलता है। हमारी थर्ड मेडिसिन है आर्सेनिक अल्बम। जब किसी व्यक्ति का सर्दी या जुकाम बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है, नाक से बहुत ही पतला पानी की तरह पदार्थ निकलता है जो गर्म और स्किन को छीलने वाला होता है, नाक बंद महसूस होती है और उसे छींकें आती हैं तो छींकों से भी उसे कोई आराम नहीं मिलता। अगर वह खुली हवा में बाहर जाता है तो उसका रोग बढ़ जाता है और जैसे वह घर के अंदर आता है उसे तुरंत आराम मिल जाता है। तो इस केस में आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसकी 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पे सुबह दोपहर शाम देने से बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। हमारी फोर्थ मेडिसिन है कलकेरिया सल्फ। जिन व्यक्तियों को coryza की समस्या है या सर्दी जुकाम की समस्या है और उनके सिर में दर्द रहता है और इसी के साथ उनकी नाक से गाढ़ा, पीला और पस के जैसा स्राव निकलता रहता है। अक्सर देखा जाता है कि उस स्राव में खून की कुछ बूंदें मिली हुई होती हैं और यह स्राव स्किन को छीलने वाला होता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में या बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में निकलता है। तो इस केस में कलकेरिया सल्फ बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इस मेडिसिन की 6x power की 4-4 गोलियां सुबह दोपहर शाम लेने से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। हमारी फिफ्थ मेडिसिन है हिपर सल्फ। जिन व्यक्तियों को बहुत ज़्यादा छींक आती है और छींक आने के साथ साथ उनकी नाक बहती रहती है, जैसे ही वह खुली हवा में जाता है उसे छींकें शुरू हो जाती हैं और उसके नथुने या नाक के अंदर का हिस्सा घाव युक्त हो जाता है। तो इस केस में हिपर सल्फ बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसकी 30 पावर 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पे देने से बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं। हमारी सिक्स्थ मेडिसिन है मर्कसॉल। जब व्यक्ति के नाक से हरे रंग का पदार्थ निकलता है और वह बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है, जिससे उस व्यक्ति को बार बार अपनी नाक को साफ करना पड़ता है। धूप में जाते ही उसे छींकें आने लगती हैं। सीलन भरे मौसम में जाने से उसके सिम्टम्स और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाते हैं। तो उस केस में मर्कसॉल 30 पोटेंसी 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पे सुबह दोपहर शाम देने से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। हमारी सेवेंथ मेडिसिन है रक्सटॉक्स। जब व्यक्ति को सर्द हवा या नम हवा लगने के कारण उसे पसीना आता है और वह पसीने में भीग जाता है, जिसके कारण उसे सर्दी जुकाम होता है, उसकी नाक लाल हो जाती है, छींकें आती हैं, गले में सूजन हो जाती है, तो रक्सटॉक्स बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इस मेडिसिन की 30 पोटेंसी 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पे सुबह दोपहर शाम लेने से बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं।
अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.